नहार कथिया के जैपूर स्थित बीहिंग पार्ट काई नेशनल पार्ट से होकर बहने वाली बुरी दिहिंग नदी में शनिवार को एक मृत हाथी बडामत किया गया मृत हाथी को जैपूर वन विभाग ने बडामत किया है खबरों के मुताबिक शनिवार सुबे कुछ स्थानिय युवकों ने जैपूर के दिगोली घाट इलाके में एक मृत हाथी को बुरी दिहिंग नदी में बहता हुआ देख जैपूर वन विभाग को खबर देने से वन कर्मियों की एक टीम के साथ जैपूर वन अधिकारी शरत्चंद्र नियुग भी घटना स्थल पर उपस्तित होकर मशिन संचालित नोका, स्थानिय लोग और जेचिवी की मदद से मृत हाथी को उद्धार किया इस बीच डॉक्टरों की एक टीम मौके पर पहुँच कर हाथी का पोस्त मार्चम कार्य शुरू किया लेकिन हाथी के शरीर पर कोई भी चोट के निशान ना होने की वज़े से उची पहारी से पिसल कर नदी में गिर कर पत्थर से चोट लगने की वज़े से हाथी की मौत हो करने का संदे किया जा रहा है वन विभाग में इस नर हाथी की उम्र 12 से 15 साल होने का अनुमान लगाया है हाथी का शब मिलने के बाद से ही इलाके में संसनी फ्यल गई है कि अधे लगे अपने के देखा पाहिशी का थेस्यक्टी है हाथी बित अभ्यस में डब मिलने कर पाहिए हुआ कर लिज़े Repell अज़त्य वगणड बाइब आफ नहीं पहता है। नहार का टिया से खिरुत कोर्ड की रिपोर्ट अस्तमा दिस्टियों.